हेलो एवरीबॉडी, आज हम डिस्कस करने वाले हैं टाइप्स ऑफ Database. इससे पहले वाला जो वीडियो था उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि बेसिकली Database होता क्या है, उसके क्या फीचर हैं और Database और मैनुअल सिस्टम में क्या डिफरेंसेस है। आज हम उसी चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं टाइप्स ऑफ Database. ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस जो Database है that is divided in three parts. First one is the flat database, second one is the relational database and third one is the distributed database. ठीक है, तो तीन तरह का Database हो गया। सबसे पहले हम बात करते हैं फ्लैट Database. फ्लैट Database का मतलब होता है एक ऐसा Database जो एक सिंगल फाइल के फॉर्म में डेटा को मैनेज करता है, इसमें मल्टीपल फाइल्स नहीं होती हैं, प्लस टेबल के द्वारा डेटा को मैनेज किया जाता है। और इसका लिमिटेशन ये होता है कि इसमें हम जो Tables क्रिएट करते हैं या जो डेटा को इसमें डिफाइन करते हैं उनके बीच में हम रिलेशन डिफाइन नहीं कर सकते। ठीक है, सेकंड होता है आपका रिलेशनल Database. रिलेशनल Database का एडवांटेज ये होता है कि इसमें हम जो Tables क्रिएट करेंगे या जो डेटा इसमें डिफाइन करेंगे उनके बीच में हम रिलेशन क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, ये आपको डिफरेंस यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि फ्लैट Database में डेटा के बीच में रिलेशन को डिफाइन नहीं किया जा सकता, जबकि रिलेशनल Database में हम उससे डिसएडवांटेज को कवर करते हैं जिसमें हम डेटा के बीच में रिलेशन को डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, अगर अगला जो Database होता है वो होता है distributed database. Distributed database centralised database होता है, मतलब एक ऐसा Database जिसको हम नेटवर्किंग की हेल्प से सेम टाइम पर अलग अलग प्लेसेस पर, डिफरेंट प्लेसेस पर एक्सेस कर सकते हैं, उसको डिस्ट्रीब्यूटेड बोला जाता है। ठीक है, आपको याद होगा कि Database की डेफिनेशन में Database का हमने एक एडवांटेज देखा था कि Database को हम सेंट्रलाइज्ड बना सकते हैं और सेंट्रलाइज्ड बनाने के द्वारा हम, बाद हम उसको अलग अलग प्लेसेस पर नेटवर्किंग की हेल्प से एक्सेस कर सकते हैं। तो that may be the third type of database. ठीक है, I hope you understood the types of database. ठीक है, फ्लैट Database, रिलेशनल Database और डिस्ट्रीब्यूटेड Database. ठीक है, आगे हम डिस्कस करने वाले हैं Database पर काम करना सीखेंगे, जिसमें हमारे सिलेबस में है MS Access. तो जिसको हम आज स्टार्ट करेंगे, मैं आपको बताने वाला हूं कि MS Access होता क्या है, इसमें किस तरीके से हम Database क्रिएट करेंगे, कितने तरीके से हम इसमें Tables क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, इसके कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, ये सारी चीज़ें हम आज वन बाय वन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं MS Access. प्रैक्टिकल से पहले हम थोड़ा सा इसका थ्योरेटिकल डिस्कशन करते हैं कि MS Access होता क्या है। ठीक है, देखिए MS Access आपको मालूम है कि एम एस ऑफिस होता है, तो एम एस ऑफिस का एक पार्ट होता है MS Access. M S Office जो है that is the Microsoft company ने एक ऑफिशियल पैकेज बनाया जिसका जनरली हम डिफरेंट पर्पज से यूज करते हैं। आपको लेटर राइटिंग करनी है या आपको ग्राफिकल डेटा को रिप्रेजेंट करना है, चार्ट्स में डेटा को रिप्रेजेंट करना है या आपको प्रेजेंटेशन बनाना है, तो वहाँ पर हम अलग अलग तरह के उसके जो कंपोनेंट्स होते हैं उनको यूज करते हैं, जैसे कि वर्ड होता है, एक्सेल होता है, पावर पॉइंट होता है, उसी के साथ में MS Access भी होता है। ठीक है, तो जैसे वर्ड का यूज होता है लेटर राइटिंग के लिए, टाइपिंग पर्पज से हम उसको यूज करते हैं। एक्सेल का जो यूज होता है रो और कॉलम में डेटा को मैनेज कर लिए, प्लस ग्राफिकली डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए हम एक्सेल का यूज करते हैं।
आपको प्रेजेंटेशन क्रिएट करना है तो वहाँ पे पावर पॉइंट का यूज करते हैं। उसी तरीके से अगर आप Database बनाना चाहते हैं तो हम वहाँ पर MS Access को यूज करेंगे, ठीक है। क्लियर है यहाँ पर आपके लिए। सेकंड पॉइंट होता है कि MS Access का जो यूज होता है वो Database बनाने के लिए डेटा या इंफॉर्मेशन को मैनेज करने के लिए होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपका कोई हॉस्पिटल चलता है, आप किसी स्कूल को चलाते हैं, या आपकी कोई ऑर्गेनाइजेशन है, या आप कोई बिजनेसमैन है, तो आपको स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल या अपने बिजनेस का डेटा या इंफॉर्मेशन मैनेज करना है, ठीक है ना, उसको रिपोर्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, ठीक है ना, उसको अलग अलग तरीके से फिल्टर करके डिस्प्ले करना है, तो हम वहाँ पर MS Access को एज ए Database यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट होता है MS Access is a popular relational database. अभी तीन तरह का Database हमने डिस्कस किया, फ्लैट Database, रिलेशनल Database और डिस्ट्रीब्यूटेड Database. तो उसमें से MS Access जो होता है वो आपका रिलेशनल Database होता है, मतलब इसमें हम डेटा के बीच में रिलेशन को डिफाइन क्रिएट कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अगला जो पॉइंट होता है कि data is arranged in the form of tables. You know very well, ये हमने Database की डेफिनेशन के टाइम पे भी डिस्कस किया था, अभी थोड़ी देर पहले भी आपको बताया है कि कोई भी Database जो होता है वो हमेशा टेबल टेबुलर फॉर्म में ही होता है, चाहे वो फाइल सिस्टम हो या आपका रिलेशनल Database हो या डिस्ट्रीब्यूटेड Database हो। इसके कुछ एग्जाम्पल्स भी मैंने आपको बताए थे रिलेशनल Database के, जैसे आपका ओरेकल होता है, MS Access होता है, MySQL होता है, SQL सर्वर होता है, DB2 होता है, ठीक है। ये जितने भी नेम मैं अभी ले रहा हूँ, ये पहले भी आपको बता चुका हूँ मैं, ये सभी रिलेशनल Database हैं, प्लस इनको हम डिस्ट्रीब्यूटेड Database भी बना सकते हैं, ठीक है। अगर हम उसको नेटवर्क के थ्रू यूज करते हैं तो डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाता है। तो उसी तरीके से MS Access भी रिलेशनल Database होता है जिसमें डेटा को टेबुलर फॉर्म में अरेंज किया जाता है, ठीक है। आई होप आप you understood the basic definition of MS Access. Now we are going to start the practical part of MS Access. I am going to explain you how can we start the MS Access, how can we create the tables in MS Access, everything step by step we are going to uh, discuss. I am going to explain you. बीच में अगर आपको कोई डाउट होता है, आफ्टर द वीडियो अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि आपका क्या डाउट है। I will try to solve your queries, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं practical part. MS Access को ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपने स्टार्ट बटन पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर सिंपली टाइप कीजिए MS Access. आप MS Access आपका जो भी वर्जन इंस्टॉल्ड है, आपने 2010, 2013 या 16 जो भी इंस्टॉल किया है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही MS Access की विंडो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है आपके लिए, यहाँ पर आपको दिख रहा है custom web app, blank database, और ये सब कुछ जो दिख रहा है ना ये टेम्पलेट्स कहलाती हैं, ठीक है। टेम्पलेट्स आपने वर्ड में और एक्सेल में भी यूज किया होगा। ब्लैंक Database का मतलब क्या होता है कि हम एक एम्प्टी Database बनाना चाहते हैं जिसके अंदर कुछ भी नहीं होगा और सब कुछ हमको बनाना है। टेबल भी हमको क्रिएट करना है, वैल्यूज भी हमको एंटर करना है, एवरीथिंग उसके अंदर आपको करना है, ठीक है। वो ब्लैंक Database कहलाता है। ये सब कुछ जो आपको दिख रहा है ये टेम्पलेट्स कहलाती हैं। टेम्पलेट्स का मतलब क्या होता है, ये बने बनाए फॉर्मेट्स होते हैं Database के जिनको हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। बना बनाया फॉर्मेट मिल, आपको मिल जाएगा, आपको सिर्फ अपना डेटा उसमें एंटर करना है, अपने हिसाब से थोड़ा बहुत उसको मॉडिफाई करना है। ये जो भी जिस तरह का भी आप Database बनाना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। सर्च बॉक्स है ना, इसमें आप लिखिए लिखिए स्कूल का Database, आप स्कूल लिखेंगे आपका स्कूल से रिलेटेड Database आ जाएगा। बिजनेस करते हैं आप बिजनेस पे क्लिक करो तो बिजनेस से रिलेटेड Database आपके सामने डिस्प्ले हो जाएंगे, ठीक है। ये नेट कनेक्टेड है, डायरेक्टली वहां से एक्सेस कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये टेम्पलेट्स यहाँ पर डिस्प्ले होती हैं जिसमें से हम कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जिस पर काम करना हम बाद में सीखेंगे। अभी हम देखते हैं कि एक ब्लैंक Database पर किस तरीके से काम किया जाता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Click on the blank database. आप अपना Database बनाना चाहते हैं खुद का, सब कुछ खुद ही करना चाहते हैं, ब्लैंक Database पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर first you have to enter the database name. ध्यान रखना MS Access भी के अंदर जो Database बनता है वो भी फाइल कहलाती है, तो आपको सबसे पहले Database का नाम देना है। हम मान के चलो स्कूल के लिए Database बनाना चाहते हैं तो नेम आप स्कूल डीबी दे दीजिए या जो भी आप ठीक समझते हैं वो आप Database का नेम यहाँ पर दे सकते हैं। या आपके Database की लोकेशन है, किस जगह पर आपका Database क्रिएट होगा, आपकी Database फाइल कहाँ पर सेव होगी, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए क्रिएट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्रिएट पर क्लिक करेंगे, ऑलरेडी एग्जिस्ट है इस नाम का, मैं इसको रिप्लेस कर देता हूं, कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता। चलिए, ये आप MS Access की फ्रंट विंडो है, फर्स्ट विंडो आपके सामने दिखाई देगी। यहाँ पर ये सारे मेन्यूज आपको हैं, file, home, create, external data, database tool, ये सब कुछ वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसके अंदर Tables कैसे क्रिएट की जाती है, क्योंकि बिना टेबल क्रिएट किए आप MS Access में कोई भी काम नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे हम MS Access के अंदर पहुंचते हैं तो आपको ये बाय डिफॉल्ट टेबल बनी हुई दिख रही है। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि टेबल वन लिखा हुआ है, इसमें आईडी लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक टू ऐड लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक डिफॉल्ट टेबल यहाँ पर बनी हुई है। ये जो व्यू आपको दिख रहा है ना, इसको डेटा शीट व्यू बोला जाता है, ठीक है। सुनिए ध्यान से, MS Access के अंदर हम दो तरीके से टेबल क्रिएट करते हैं। पहला होता है डिजाइन व्यू और दूसरा होता है डेटा शीट व्यू, ठीक है। मैं इसको अभी क्लोज कर देता हूं, आपको प्रॉपरली एक्सप्लेन करता हूं कैसे क्रिएट होगा। चलिए इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक है। कोई भी टेबल आपको क्रिएट करना है, टेबल क्रिएट करने के लिए first click on the create option. जैसे ही क्रिएट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको Tables दिख रहा है, देखो, ठीक है ना। टेबल क्रिएट करना है और टेबल डिजाइन व्यू क्रिएट करना है, ठीक है। अब अगर मैंने यहाँ पे टेबल पे क्रिएट किया, टेबल पर जैसे ही आप क्रिएट करेंगे तो आपके सामने ये बन के आ जाएगा। ये जो व्यू दिख रहा है ना, इसको हम बोलते हैं डेटा शीट व्यू। जैसे एम एस एक्सेल में डेटा शीट होती है, एक्सेल फाइल होती है, रोज एंड कॉलम्स होते हैं। हम वहाँ पर सबसे पहले कॉलम की हेडिंग क्रिएट करते हैं और उनके नीचे वन बाय वन अपनी वैल्यूज को एंटर कर सकते हैं। उसी तरीके से बिल्कुल सेम टू सेम आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। बस आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है कि जो हम फील्ड क्रिएट करेंगे, जो वैल्यूज हम एंटर करना चाहते हैं, उसका टाइप क्या होगा, उसका डेटा टाइप क्या होगा, ठीक है ना। तो डेटा टाइप आपको बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
उससे आपका जो टेबल का स्ट्रक्चर क्रिएट होगा, टेबल क्रिएट होगा, बिल्कुल प्रॉपरली क्रिएट होगा, ठीक है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मुझे एक स्टूडेंट का टेबल बनाना है जिसमें मुझे उसका स्कॉलर नंबर, उसका नेम, उसका फादर नेम, उसका एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर, क्लास, ये सारी चीज़ें मैनेज करना है, ठीक है। तो ध्यान से देखना है यहाँ पर ये डेटा शीट व्यू कहलाता है। इस डेटा शीट व्यू में सबसे पहले मुझे कॉलम की हेडिंग क्रिएट करना है, ठीक है। तो कॉलम की हेडिंग क्रिएट करने से पहले मुझे ये सिलेक्ट करना है कि इस कॉलम में किस टाइप की वैल्यू जाएगी, मतलब उसका कॉलम का वैल्यूज का डेटा टाइप क्या रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, ये जो एरो का आइकन दिख रहा है ना आपके लिए, उस एरो आइकन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो MS Access के जितनी भी डाटा टाइप होते हैं वो सारे के सारे डेटा टाइप यहाँ पर डिस्प्ले हो रहे हैं। अब ये डाटा टाइप होते क्या हैं ये मैं आपको पहले बता चुका हूं, अगर आपको नहीं मालूम तो शॉर्ट में आपको बता देता हूं। हर वैल्यू का एक टाइप होता है, ठीक है। जितनी भी वैल्यूज, फॉर एग्जांपल आपने स्टूडेंट का नेम इनपुट किया तो नेम जो आपने डाला, मान के चलिए आपने नेम डाला अमित कुमार शर्मा, तो अमित कुमार शर्मा आपने लिखा, एक वैल्यू कहलाएगी और इस वैल्यू का कोई ना कोई टाइप होगा। ये टेक्स्ट टाइप की वैल्यू है, स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू है, तो इसको हम टेक्स्ट बोलेंगे, ठीक है ना। अगर आपने किसी स्टूडेंट का डेट ऑफ बर्थ एंटर किया तो डेट ऑफ बर्थ जो होता है वो भी एक वैल्यू है, वो वैल्यू जो कहलाएगी ना, डेट ऑफ बर्थ जो है उसका डेटा टाइप क्या होगा, डेट हो जाएगा यहाँ पर, उसको हम डेट एंड टाइम ले लेंगे। आप किसी का कॉन्टैक्ट नंबर एंटर करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर आपने अपना मोबाइल नंबर एंटर किया, वो भी एक वैल्यू है, उसका टाइप क्या हो जाएगा, नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो जितनी भी वैल्यूज होती हैं हर वैल्यू का कुछ ना कुछ टाइप होता है, वो टाइप उसका डेटा टाइप कहलाता है, ठीक है। तो जब भी हम किसी भी टेबल के लिए फील्ड क्रिएट करते हैं, उस फील्ड को क्रिएट करने से पहले उस फील्ड का टाइप आपको बताना पड़ता है कि उसका डेटा टाइप क्या होगा। जैसे मुझे यहाँ पर स्टूडेंट का स्कॉलर नंबर लेना है तो स्कॉलर नंबर क्या रहेगा, मान के चलिए मैं उसको नंबर टाइप की वैल्यू इनपुट करूंगा। स्कॉलर नंबर जो फील्ड बनेगा उसमें नंबर वैल्यू जाएगी, न्यूमेरिकल वैल्यू जाएगी, तो मैं उसका डेटा टाइप क्या सिलेक्ट करूंगा, नंबर। तो आपने यहाँ से नंबर सेलेक्ट कर लिया, नंबर सेलेक्ट आपने किया, नंबर सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फील्ड का नाम पूछेगा, आप किस इस फील्ड का नाम क्या देना चाहते हैं। आपने यहाँ पे दे दिया स्कॉलर नंबर, शॉर्ट में लिख देता हूँ यहाँ पे S C H N O scholar number, ठीक है। तो अब ये जो स्कॉलर नंबर आपको फील्ड क्रिएट हो गया और आपने इसका डेटा टाइप क्या दे दिया, नंबर, ठीक है। इसी तरीके से आप यहाँ पे सेकंड फील्ड क्रिएट कर सकते हैं, स्टूडेंट का नेम इनपुट करना है। अब नेम के लिए हमें टेक्स्ट होता है, नेम क्या होता है, टेक्स्ट कहलाता है आपका, जिसको स्ट्रिंग भी बोला जाता है और टेक्स्ट भी बोला जाता है। टेक्स्ट दो तरीके से हम एंटर कर सकते हैं यहाँ पर, एक होता है शॉर्ट टेक्स्ट, दूसरा होता है आपका लॉन्ग टेक्स्ट। अगर मुझे छोटे फॉर्म में कोई छोटी वैल्यू, स्मॉल वैल्यू इनपुट करना है तो शॉर्ट टेक्स्ट इनपुट करूंगा, अगर मुझे कोई लंबी वैल्यू, बड़ी वैल्यू इनपुट करना है तो मैं वहां पर लॉन्ग टेक्स्ट इनपुट करूंगा, ठीक है। तो नेम इनपुट करना है, छोटी वैल्यू होगी, आपने शॉर्ट टेक्स्ट इनपुट कर लिया, आपने यहाँ पे दे दिया स्टूडेंट नेम, ठीक है, ये आपका स्टूडेंट नेम हो गया। इसी तरीके से आपको डेट ऑफ बर्थ इनपुट करना है तो आप यहाँ पे data type date time select कर लेंगे। डेट टाइम में आपने यहाँ पे लिख दिया डीओबी, क्लास सेलेक्ट कर, क्लास इनपुट करना है, शॉर्ट डेटा टाइप आपने सेलेक्ट कर लिया है क्लास। इसी तरीके से आप वन बाय वन जो भी फील्ड चाहते हैं वो फील्ड आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। जैसा कि एम एस एक्सेल के अंदर हम कॉलम की हेडिंग क्रिएट करते हैं ना, ठीक है ना, उसी तरीके से ये आपके कॉलम्स कहलाते हैं, है ना। स्कॉलर नंबर के नीचे स्कॉलर नंबर जाएगा, स्टूडेंट नेम के नीचे नेम जाएगा, डेट ऑफ बर्थ के नीचे डेट ऑफ बर्थ जाएगी, क्लास के नीचे क्लास जाएगी। तो भाई ये स्कॉलर नंबर फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे दिया 101, तो स्कॉलर नंबर आपने जो इनपुट किया, ठीक है ना, ये स्कॉलर नंबर आपका इस फील्ड के नीचे जाएगा, ठीक है। स्टूडेंट का नेम जैसे मैंने बोला अमित एंटर करना है, आपने यहाँ पे लिख दिया अमित कुमार, तो अमित कुमार क्या होगी, उसकी वैल्यू हो गई, ठीक है। स्कॉलर ये स्टूडेंट नेम जो लिखा है ये क्या हो गया, इसका कॉलम नेम हो गया, ये क्या हो गई, उसकी वैल्यू हो गई। आपको डेट इनपुट करना है, तो देखो इसका MS Access का कमाल देखो, आपने इसका डेटा टाइप क्या लिया है, डेट एंड टाइम। तो जैसे ही आप यहाँ पे कर्सर लेके जाएंगे, इस कर्सर के नीचे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कैलेंडर ऑटोमेटिक आ रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे ना तो कैलेंडर ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से अपना मंथ सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना, डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी डेट सेलेक्ट करेंगे वो ऑटोमेटिकली डेट के फॉर्मेट में यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। क्लास के नीचे आप क्लास एंटर कर दीजिए, जैसे एट्थ क्लास के बच्चे हैं आप यहाँ पे एट्थ लिख दीजिए, भाई एट्थ क्लास का बच्चा है, ठीक है, क्लियर है ना, आई होप यू अंडरस्टूड. अब यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या सीखा कि आपने कॉलम का डेटा टाइप सेलेक्ट किया, कॉलम का नेम दिया, हेडिंग दी, उसके बाद में वन बाय वन हमने यहाँ पर वैल्यूज़ को इनपुट कर दिया, जैसा कि हम MS Access में एक्सेल के अंदर करते हैं, ठीक है, जैसा एक्सेल में करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से आपको यहाँ पर वैल्यूज़ को इनपुट करना है ना, बिल्कुल आसान, ठीक है, बिल्कुल ईजी तरीके से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। ये जो टेबल का व्यू होता है इसको हम डेटा शीट व्यू बोलते हैं। I hope you understood everybody, समझ में आ गया होगा आपके लिए कि डेटा शीट व्यू में हम किस तरीके से काम कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो आईडी जो दिख रहा है ना, बाय डिफॉल्ट क्या होता है कि जब भी हम नई टेबल क्रिएट करते हैं तो उसमें एक आईडी नाम से कॉलम बन के आ जाता है। आईडी बेसिकली एक यूनिक नंबर होता है जिसको प्राइमरी की बोला जाता है, ठीक है। प्राइमरी की थ्योरेटिकल एक्सप्लेन किया था आपके लिए, Primary Key Attribute होता है, आगे भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि बेसिकली प्राइमरी होता क्या है और उसको कैसे बनाते हैं। एक यूनिक की एट्रीब्यूट होता है जिसके द्वारा हर रिकॉर्ड को इंडिविजुअली आइडेंटिफाई किया जाता है। देखो कुछ चीजें मैं बोल रहा हूं उनको ध्यान से रखना। ये जो आपने वैल्यू डाली ये आपकी वैल्यूज कहलाती हैं। ये आपका कॉलम नेम हो गया, ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है, ये आपकी वैल्यूज हो गई। और जब आप इसको रो वाइज इस तरीके से देखेंगे ना तो ये आपका रिकॉर्ड बन जाता है। इसको क्या बोलते हैं अपन, रिकॉर्ड बोलते हैं, ठीक है। तो हर रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए हमें एक ऐसा फील्ड चाहिए, एक ऐसा कॉलम चाहिए, एक ऐसा एट्रीब्यूट होना चाहिए जो यूनिक हो, जो यूनिक हो, जिसमें डुप्लीकेसी ना हो, प्लस वो नल भी ना हो, ठीक है ना। हमें वैल्यू उसमें एंटर करनी है, मतलब वो नल नहीं हो सकता, प्लस डुप्लीकेसी नहीं हो सकती, यूनिक होना चाहिए, उसको प्राइमरी की बोला जाता है। तो इसने ऑटोमेटिकली आईडी नाम का एक यहाँ पर फील्ड बना दिया है जिसको यूनिक उसने बनाया है। मुझे इसको नहीं रखना, इसको हटाना चाहता हूँ, आप राइट क्लिक करो और यहाँ से इसको डिलीट कर दीजिए, ठीक है ना, रिमूव डिलीट फील्ड कर दो, ये डिलीट हो गया, हो जाएगा आपका ऑटोमेटिकली। लेकिन वार्निंग दे रहा है कि भैया ये कैन नॉट डिलीट, क्योंकि ये आपका प्राइमरी की है इसमें, ठीक है ना, you can not delete it, okay, clear. तो आइडिया आपको समझ में आ गया। चलिए ये पहला फॉर्मेट हमने सेलेक्ट किया टेबल क्रिएट करने का। मैं इसको सेव करता हूं। सेव करने के बाद हम सेकंड टाइप सिलेक्ट करें देखेंगे जिसमें हम टेबल को बनाने का दूसरा तरीका। इस टेबल का नाम आपने दे दिया, मान के चलिए स्टूडेंट इन्फो, ठीक है, ये आपकी पहली टेबल नेम हो गई स्टूडेंट इन्फो, आपने सेव कर दिया। यहाँ पर ये एक्सेस बार में डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। राइट क्लिक करके इसको क्लोज कर देते हैं। अब सेकंड तरीका होता है टेबल क्रिएट करने का, टेबल का डिजाइन व्यू, ठीक है। डिजाइन व्यू बहुत इजी तरीका है, जिस तरीके से हमने टेबल के डेटा शीट व्यू में काम करना सीखा उसी तरीके से आप डिजाइन व्यू में भी काम कर सकते हैं। कैसे करेंगे, डिजाइन व्यू पर क्लिक करेंगे। डिजाइन व्यू पर क्लिक करते ही आपके सामने स्क्रीन आएगी। इस स्क्रीन में आप देखेंगे तीन कॉलम दिख रहे हैं। सबसे पहले फील्ड नेम, फिर उसका डेटा टाइप, फिर उसका डिस्क्रिप्शन। अब थोड़ा सा ध्यान दो आप डेटा शीट व्यू में। डेटा शीट व्यू में आपने क्या किया, एक्सेल जैसी फाइल आपके सामने ओपन होके आई, आपने सबसे पहले डेटा टाइप सेलेक्ट किया, उसका फील्ड का नाम दिया और उसके बाद में आपने वैल्यूज एंटर की। डिजाइन व्यू में हम क्या करते हैं, पहले टेबल का स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं। स्ट्रक्चर का मतलब कौन-कौन से फील्ड होंगे, उनका डेटा टाइप क्या होगा, अगर उसको हमें डिस्क्रिप्शन कुछ लिखना है उसके विषय में छोटा मोटा, तो हम यहाँ पर उसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। उसके बाद में हम वैल्यूज एंटर करेंगे। मतलब डेटा शीट व्यू में और डिजाइन व्यू में अंतर क्या होगा कि डेटा शीट व्यू में सेम टाइम पर आपने फील्ड क्रिएट किया, सेम टाइम पर डेटा टाइप दिया और सेम टाइम पर आपने वैल्यूज को एंटर कर दिया, ठीक है। डिजाइन व्यू आपसे क्या बोलता है, पहले आप डेटा फील्ड और डेटा टाइप को सेट कर लीजिए, मतलब फील्ड देना, डेटा टाइप बताना is the structure of table, मतलब टेबल का स्ट्रक्चर बनाना, ठीक है। उसके बाद में आप उसमें वैल्यूज को एंटर करेंगे। कैसे करेंगे, जैसे चलो मैं आपको बताता हूँ, मुझे टीचर की एक टेबल बनाना है, तो मैंने यहाँ पर एक टीचर का आईडी ले लिया, ठीक है। टीचर आईडी के लिए मुझे नंबर रखना है तो मैं यहाँ पे डेटा टाइप उसका नंबर दे दूंगा, ठीक है। यहाँ से नंबर सेलेक्ट कर लो। आपको टीचर का नेम देना है तो मैं यहाँ पे टी नेम शॉर्ट में लिख देता हूँ, उसका डेटा टाइप शॉर्ट ले दीजिए। आपको टीचर का एड्रेस लिखना है यहाँ पर, तो एड्रेस के लिए आप लॉन्ग डेटा टाइप सेलेक्ट कर सकते हैं। देखो यहाँ पर लॉन्ग डेटा टाइप दिया हुआ, कहीं ना कहीं दिया होगा, डेफिनेटली ये आ गया, ठीक है। आपको टीचर का कॉन्टैक्ट नंबर देना है तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट के लिए फिर से नंबर ले सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, क्लियर। आपको टीचर का डेट ऑफ बर्थ लेना है तो आप यहाँ पे उसका data type date and time ले सकते हैं। ये सब कुछ हम देख चुके हैं। ये जितने भी डेटा टाइप यहाँ पे दिख रहे हैं ना, वन बाय वन हम सब यूज करेंगे। करेंसी का मतलब क्या होता है, ऑटो नंबर का मतलब क्या होता है, या सर देखो करेंसी मतलब क्या होता है, जहां पर हम वैल्यूज को रिप्रेजेंट करते हैं ना, मनी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो हर कंट्री का अलग अलग करेंसी होती है, रुपीज में होता है, डॉलर होता है, वहां पर हम करेंसी को यूज करते हैं। ऑटो नंबर का मतलब क्या होता है, जैसे ये डेटा टाइप ऑटो नंबर और नंबर, नंबर में न्यूमेरिकल वैल्यू को स्टोर करता है, ऑटो नंबर भी न्यूमेरिकल वैल्यू को स्टोर करता है। दोनों में अंतर क्या है कि जैसे मैंने ये टीचर आईडी लिया, इसका डेटा टाइप क्या लिया, नंबर। तो अब जब आप इसमें वैल्यू डालेंगे ना तो इसमें नंबर टाइप की वैल्यू जाएगी, लेकिन ये आपको एंटर करनी पड़ेगी। ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। इस टीचर आईडी का डेटा टाइप नंबर होगा जिसमें हमें वैल्यू डालनी पड़ेगी और उसका डेटा टाइप क्या होगा, नंबर। अगर मैं इसको ऑटो नंबर लेता हूं तो अब क्या होगा कि इसका डेटा टाइप तो नंबर है, लेकिन आपको वैल्यू एंटर नहीं करनी पड़ेगी, ऑटोमेटिकली ये one two three four five six seven उसके हिसाब से लेता चला जाएगा, ऑटोमेटिक लेता चला जाएगा। इसलिए इसका, इस डेटा टाइप को क्या बोलते हैं, ऑटो नंबर बोलते हैं, ठीक है।
ऐसे और भी डेटा टाइप होते हैं, OLE ऑब्जेक्ट्स होता है, OLE objects, object linking database होते हैं, मतलब हम इससे द्वारा किसी दूसरे ऑब्जेक्ट को लिंक करने का काम कर सकते हैं। किसी पर्टिकुलर फील्ड से लिंक करना है तो हम OLE ऑब्जेक्ट्स होते हैं, हाइपर लिंक बनाना है, अटैचमेंट बनाना है, कैलकुलेट, ये सारे डेटा टाइप्स होते हैं जिनको हम वन बाय वन यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए डेट ऑफ बर्थ हो गया, टीचर कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता है, हमने सब्जेक्ट भी ले लिया, सब्जेक्ट के लिए हमने शॉर्ट डेटा टाइप ले लीजिए यहाँ पर, चलिए ठीक है। अब इसको सेव करना है, सेव करेंगे। जैसे ही आपने इसको सेव किया तो सेव करते समय टेबल का नेम पूछ रहा है, ठीक है। टेबल नेम आपने दे दिया यहाँ पर टीचर, टीचर इन्फो, ठीक है। ध्यान से देखना अभी कुछ होने वाला है, ठीक है। टीचर इन्फो जैसे ही आपने लिखा ओके करेंगे तो आपसे कुछ पूछ रहा है, क्या बोल रहा है, there is no primary key defined. मतलब आपने ये जो टेबल बनाई है इस टेबल के अंदर आपने प्राइमरी की Attribute नहीं बनाया। जब हमने डिजाइन व्यू में, डेटा शीट व्यू में काम किया था तो डेटा शीट व्यू में अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि वहां पर एक आईडी नाम का कॉलम था। वो आईडी नाम के कॉलम का मतलब क्या है, वो आपका एक प्राइमरी की का काम कर रहा था, हम उसको डिलीट भी नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, क्लियर। लेकिन ये जो टेबल आपने बनाई है, ये जो टेबल का स्ट्रक्चर आप डिजाइन व्यू में बना रहे हैं, इसमें आपने टेबल के सारे फील्ड तो बनाए लेकिन कोई भी प्राइमरी की नहीं बनाया। मतलब ऐसा कोई भी फील्ड आपने नहीं बनाया जिसके द्वारा हम रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर पाएं, जो नॉट नल हो, डुप्लीकेसी ना हो, ऐसा कोई भी फील्ड हमने डिफाइन नहीं किया है। तो वो पूछ रहा है कि आपने नहीं बनाया है, क्या आप बनाना चाहते हैं? हर टेबल के अंदर प्राइमरी की होना चाहिए, क्लियर। प्राइमरी की आप रिलेशनल Database अगर बनाना चाहते हैं, MS Access को रिलेशनल Database बोला जाता है, और अगर आप रिलेशनल Database बनाना चाहते हैं तो आपकी टेबल के अंदर प्राइमरी की होना ही चाहिए, जो कि आपने यहाँ नहीं बनाई है। तो अगर आप यस कर देंगे तो यस कर देंगे तो क्या होगा, ये ऑटोमेटिकली इसको बना देगा। देखो उसने टीचर आईडी को प्राइमरी की बना दिया, ठीक है। मुझे इसको नहीं बनाना है, बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। जैसे आप इसको टीचर आईडी को प्राइमरी की बनाना चाहते हैं, आप राइट क्लिक करो, प्राइमरी की पर क्लिक करो, ये प्राइमरी देखो अभी नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप राइट क्लिक करके प्राइमरी की पर क्लिक करेंगे, ये प्राइमरी की बन गया, देखो है ना, यहाँ पे की का आइकन बन के आ गया ना। जो भी फील्ड प्राइमरी की होगा उसके सामने ये की का आइकन बन के आएगा, मतलब वो प्राइमरी की है। आपने नहीं बनाया था, उसने आपसे पूछा, आपने यस किया, उसने इसको प्राइमरी की बना दिया, ठीक है। मैं इसको नहीं बनाना चाहता, हटाना चाहता हूं, राइट क्लिक करो, प्राइमरी की पर क्लिक करो, ये हट जाएगा यहाँ पे, clear. I hope you understood कि how can we create the primary key in the table, how can we remove the field as a primary key. You can do that, just right click on the field, set on the primary, click on the primary key, it will be defined as a primary key, clear. If you want to remove the primary key from the table, just right click on the primary key attribute and click on the primary key. जैसे क्लिक करोगे हट जाएगा, क्लियर है ना। लेकिन प्राइमरी की होना चाहिए तो हम इसको बना देते हैं फिर से प्राइमरी की। टेबल को सेव करते हैं और टेबल को यहां से क्लोज कर देते हैं, क्लियर। ध्यान रखना ये जो व्यू कहलाता है वो कौन सा है, डिजाइन व्यू कहलाता है। अच्छा एक चीज बताना भूल गया मैं आपके लिए, डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है, जो फील्ड आपने दिया उसका डेटा टाइप दिया, हम उस फील्ड के विषय में कुछ यहाँ पे डिफाइन करना चाहते हैं, उस फील्ड के विषय में कुछ लिखना चाहते हैं, ठीक है।
ये डिस्क्रिप्शन कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन ऑप्शनल होता है। आप किसी फील्ड के विषय में कुछ लिखना चाहते हैं, उसको डिस्क्राइब करना चाहते हैं, then you can write your words here, otherwise it is not necessary, it's optional. Clear? Two field, two things are important. First one is the field name, second one is the data type. Description, you know the meaning of descriptions. If you want to write something you can write here, otherwise you can leave it, it's not important. Okay, I am not going to write anything here. मैं इसको क्लोज कर दूंगा यहाँ से, ये टेबल आपकी क्लोज हो जाती है। देखो यहाँ पे दोनों टेबल हो गई। अब हमको क्या करना है, इस टेबल के अंदर वैल्यूज इनपुट करना है, ठीक है। तो टेबल क्रिएट करना आपको आ गया। दो तरीके से टेबल हमने क्रिएट की, एक आपका डेटा शीट व्यू में, दूसरा आपने डिजाइन व्यू में, ठीक है। ध्यान रखना, क्वेश्चन आता है तो आपको आना चाहिए आंसर, ठीक है। अब हम टेबल के अंदर वैल्यूज को एंटर करना, टेबल के अंदर वैल्यू कैसे एंटर करेंगे, किसी भी टेबल पर वैल्यू एंटर करने के लिए सबसे पहले आपको टेबल को ओपन करना है। मुझे टीचर इन्फो के अंदर वैल्यू डालना है, जस्ट डबल क्लिक करो इस पर, ये देखो टेबल का व्यू ओपन हो गया, ये डेटा शीट व्यू कहलाता है, ठीक है। टेबल का डिजाइन व्यू क्रिएट करने के बाद में जब हम उसमें वैल्यू एंटर करना चाहते हैं तो उसको ओपन करेंगे तो जो व्यू डिस्प्ले होगा वो डेटा शीट व्यू कहलाता है। अब ये देखो इसमें कॉलम्स नेम ऑटोमेटिक बने बनाया गए। जब आपने स्टूडेंट इन्फो बनाया था तब आपको कॉलम्स नेम बनाना पड़ा था, तो डेटा शीट व्यू में आपने जो डेटा शीट के कॉलम बनाए वो ऑटोमेटिक बन के आ गए, ठीक है। आपको कुछ नहीं बनाना, आपको सिर्फ इसमें वैल्यूज एंटर करना है, ठीक है। तो आपने इसका टीचर आईडी का डेटा टाइप क्या लिया, ऑटो नंबर, तो इसमें तो हमको वैल्यू डालना नहीं है, ऑटोमेटिक इंक्रीज होगी, ये वन टू थ्री लेता चला जाएगा। टीचर का नेम आपने दे दिया, जैसे मान के चलो विशाल राठौर, ठीक है, विशाल राठौर आपने लिखा टीचर नेम, उनका एड्रेस दे दिया आपने भानपुरा, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर आप यहाँ पे लिख दीजिए, जो भी कॉन्टैक्ट नंबर है। डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए, जो भी उनकी डेट ऑफ बर्थ है, मैं अभी कुछ भी सिलेक्ट कर रहा हूँ। सब्जेक्ट आप दे दीजिए कुछ भी, जो भी पढ़ाते हैं वो, ठीक है। तो इस हिसाब से आप वन बाय वन टीचर्स का डेटा इसमें एंटर कर सकते हैं, ठीक है। देखिए जैसे आपने पहला रिकॉर्ड डाला, उसने ऑटोमेटिक टीचर आईडी को वन ले लिया। टीचर आपने दे दिया, जैसे मान के चलो कि उदयराम पाटीदार, ठीक है, उदयराम पाटीदार आपने यहाँ पे लिया। ये कहाँ से आते हैं, मान के चलो कि गरोड से आते हैं, ठीक है। इनका कॉन्टैक्ट नंबर आप यहाँ से एंटर कर सकते हैं, इनका डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से एंटर कर सकते हैं। ये क्या पढ़ाते हैं, मान के चलो मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं, ठीक है। तो आई होप यू अंडरस्टूड कि how can we enter the values in the tables, ठीक है। चलिए आज के वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Tables के बीच में रिलेशन को कैसे बनाया जाता है, प्लस Tables का फॉर्म कैसे बनाया जाता है, Tables की रिपोर्ट्स कैसे बनाई जाती है, ठीक है। उसके बाद में हम एसक्यूएल वाला पार्ट डिस्कस करेंगे कि क्वेरीज को कैसे क्रिएट किया जाता है, ठीक है। चलिए, तो अब इससे रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है आपके लिए तो आप प्लीज कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Definitely I will reply you, I will try to solve your queries, ठीक है। विद इन वन मिनट में रिवाइज करवा देता हूं आपको क्या क्या पढ़ा है हमने। सबसे पहले हमने पढ़ा है types of database, flat database, relational database, distributed database, ठीक है। उसके बाद में हमने पढ़ा है MS Access का Introduction, फिर हमने पढ़ा है कि MS Access में टेबल को क्रिएट करना, टेबल क्रिएट करने में हमने data sheet view plus design view दोनों डिस्कस किए हैं, ठीक है। चलिए, टेक केयर, बाय बाय।